सात आठ लोग मान लो फैमिली में हैं या पाँच छः लोग हैं, उसमें से कुछ लोग बहुत अच्छा मैनेज करते हैं, कुछ लोग बहुत बुरा मैनेज करते हैं। तो फॉलो करो ना जो बहुत अच्छा मैनेज करते हैं, उनके अंदर क्या पॉजिटिव आते हैं। चलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे 11 पॉइंट MONEY MANAGEMENT के। अब MONEY MANAGEMENT जरूरी क्यों है, इसको इस पूरे वीडियो में डिटेल करूंगा। कैसे MONEY MANAGEMENT को किया जाए, कैसे हम अपने पैसे को ग्रो कराएं, कैसे हमारा पैसा हमारा फाइनेंशियल फ्रीडम बना दे, फ्यूचर में हमें टेंशन ना हो, हम अपने हॉबीज को परसू कर पाए। आपको पता है लाइफ एक बड़ी टेंशन वाली you know situation होती है अगर चीज़ों को ठीक से मैनेज ना करें। लाइफ अगर हम सोसाइटी में रह रहे हैं तो कई सोशल ऑब्लिगेशंस के साथ आती है। फैमिली है, रिलेटिव्स हैं, बच्चे हैं, पेरेंट्स हैं, इन सबको अगर आपको खुश रखना है, सबको आप चाहते हैं दिल से कि यार सारे हेल्दी रहे, खुश रहे, बेस्ट जो भी सोच रहे हो कर पाए, तो आपको अपने MONEY MANAGEMENT को बेस्ट करना पड़ेगा। सो, मैं धनंजय इस वीडियो में आपको डिस्कस करने वाला हूं ग्यारह वो पॉइंट, लेकिन जो बारहवां पॉइंट होगा वो आप सबके लिए बोनस पॉइंट होगा। अब ये बोनस पॉइंट क्या होगा जो डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा, जो आखिरी में आएगा। सो मेरी रिक्वेस्ट है सभी लोगों से जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किए हों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो थोड़ा Share करिए, और प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। दस पॉइंट MONEY MANAGEMENT के। MONEY MANAGEMENT पे आपने अगर वीडियो देखे होंगे तो सभी वीडियो में ये बात एक कॉमन सी बात आपको बताई जाती है कि अगर आपने ढंग से मनी को मैनेज किया तो आपकी जो लाइफ है ना, आने वाला टाइम है वो बेटर होगा। अगर हम बेटर चीजों को कर पाए तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो ग्यारह पॉइंट कौन-कौन से, चलिए स्टार्ट करते हैं। जो पहला पॉइंट है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर इस चैनल को आप देख रहे हो और आपकी एज बीस साल है, इवन आप कॉलेज या स्कूल लेवल पे भी हैं और इस चैनल, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो पहला पॉइंट आपके लिए है। इवन आप थर्टी फाइव ईयर्स के हैं, फोर्टी में हैं, तो भी ये पॉइंट आपके लिए। और वो पॉइंट है start investment as early as possible. जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी Investment शुरू करिए। एक्चुअल में जितनी जल्दी हो सकता है उतना हम लोन लेना शुरू कर देते हैं, which is really not good. तो Investment जल्दी करेंगे, जल्दी जल्दी वो आपको ग्रो करके कुछ एडिशनल इनकम जनरेट करके देता है। कॉलेज के टाइम से शुरू कर सकते हैं, पॉकेट मनी बचा लीजिए। जॉब में है तो कुछ ऐसी जगहों पे पैसे डाल दीजिए जहां पे इजीली आप उसे निकाल ना सके। मे बी you know कुछ नहीं आपको आता, आपको पता है कि आजकल तो जो Share मार्केट और mutualfund है वो काफ़ी लिक्विड होते हैं, तो अगर आप क्राइसिस में होंगे आप उसे निकाल लेंगे तो आप gold में डाल दो, वो बहुत जल्द ज़्यादा लिक्विड नहीं माना जाता। अगर आप फिजिकल gold लेते हैं, ऑनलाइन gold तो फिर भी लिक्विड है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ों पे अपने आप को मोटिवेट करिए कि जहाँ से आप जल्दी से उसे विड्रॉ ना कर पाएँ। बहुत क्राइसिस हो तो भी नहीं, उसको भी किसी तरह से मैनेज करिए। तो start investment as early as possible. अगर ये आप जल्दी से करते हैं तो 10 साल, 20 साल, 25 साल का जो होराइजन है ना, आपको बहुत कुछ दे सकता है, मैं बता नहीं सकता, क्योंकि वो दूसरे पॉइंट में कवर कर रहा हूं। दूसरा पॉइंट है know the power of compounding. ये जो कंपाउंडिंग का जो पावर है ना, कंपाउंडिंग होता क्या है, काफ़ी लोग आप लोग जानते हैं कि मान लीजिए आपने हंड्रेड रुपी लिया, उस पर दस परसेंट का इंटरेस्ट कमाया, तो अगले साल वो आपको हो जाएगा आपका पैसा हंड्रेड रुपी वन हंड्रेड टेन। अब उसके अगले साल जो दस परसेंट कमाएंगे वो सौ पे नहीं एक सौ दस पे कमाएंगे, जो इलेवन रुपीज़ हो जाएगा। अब आपका पैसा हो गया वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। उसके बाद जो दस परसेंट आएगा वो वन ट्वेंटी वन पे आएगा, यानी ट्वेल्व पॉइंट वन हो जाएगा और ऐड हो जाएगा। तो one thirty, one twenty, one twenty one में ट्वेल्व पॉइंट वन करोगे तो वन थर्टी थ्री पॉइंट वन हो जाएगा, एंड सो ऑन। अगर नॉर्मल ग्रोथ से और कंपाउंडिंग ग्रोथ से हम कंपेयर करें ग्राफ को तो काफ़ी ज़्यादा चेंज दिखेगा आपको। और अगर दस बीस साल की बात करें तो ज़मीन और आसमान का अंतर दिखेगा। इस पे मैंने एक वीडियो भी बना रखा है। अब आ जाते हैं पावर ऑफ कंपाउंडिंग में मैंने वीडियो बना दिया, उसका लिंक मैं नीचे दे देता हूं। उसमें एक ग्राफ और उस पर एक हमने ग्राफ भी दिखाया है और एक फार्मूला भी दिया है कि कैसे आप फार्मूले से अपना एक्सपेक्टेड मनी जान सकते हैं। तीसरा पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, invest where you have knowledge and full control. आपके दोस्त ने बोला कि यार चल हम लोग शिमला में एक प्लॉट खरीद लेते हैं। अब आपका घर है मान लो गुजरात में, आप शिमला में जा रहे हो घर प्लॉट खरीदने। उसने बता दिया वहाँ पे एप्पल के बागान हैं, सेब के बागान हैं, बहुत रिटर्न देगा, बहुत ग्रोथ हुआ, और एक्चुअल में शायद सही भी है। लेकिन क्या आपको कंट्रोल है वहाँ पे? क्या आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं जब मन करे आपका? क्या आप जाके वहाँ पे नेगोशिएट हर चीज़ों को कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। ऐसा Investment डेड में मानता हूँ। कभी भी आपको वो ग्रोथ नहीं देके जाएगा जो ग्रोथ बताया जाएगा। किसी ने बोले चांद पे लैंड ले लेते हैं यार, मेटावर्स में लैंड ले लेते हैं। अरे जहां पे आपका कंट्रोल ही नहीं है वहां पे Investment करने का क्या मतलब है? बिल्कुल उसी तरह जैसे कि क्रिप्टो में बहुत लोग लॉजिक देते हैं, उसकी कोई इंट्रिंसिक वैल्यू ही नहीं है यार। इंट्रिंसिक वैल्यू जो उसकी बेस वैल्यू, जैसे सोना खरीदा तो कुछ तो आपके हाथ में है, इंट्रिंसिक तो है। किसी कंपनी में हमने इन्वेस्ट किया, आप उसके Share होल्डर हो गए तो कंपनी की कुछ तो इंट्रिंसिक वैल्यू है। आपने ऐसी चीज़ों में इन्वेस्ट कर दिया जहां पे आप पहुंच नहीं पा रहे। क्रिप्टो में आपने कर दिया जहां पे आपका कंट्रोल नहीं है। हो सकता बहुत पैसा दे, बहुत लोग इसके अगेंस्ट भी आ जाएंगे मेरे, बट मैं फेयरली अभी इसको आ, सही नहीं मानता। तो आपको ऐसी जगह इन्वेस्ट करना होता है जहां पे आपका कंट्रोल हो कंप्लीटली। उसके बाद अगले पॉइंट पे आ जाते हैं, do not rely on social media Advices, social media advices और उसके गाइडेंस पे आपको रिलाई नहीं करना है। जब भी सोशल मीडिया पे कोई बोले, इवन मैं बोलूं, तो उसको आप वेरीफाई जरूर करो अपने लेवल पे, क्योंकि हार्ड एंड मनी आपका है। सोशल मीडिया पे कुछ देखा कि यहाँ बहुत रिटर्न आया, आपने फॉलो कर लिया। मैं कई बार ऐसे पेनी Stock में पैसे डाल के डुबा चुका हूं, मैं एग्जिट नहीं ले पा रहा था, क्योंकि हमेशा हमेशा एक सर्किट लग जाता था, लोअर सर्किट होता था, मैं बेच ही नहीं पाता था। कई ऐसे और बड़े-बड़े फर्म ने मेरे को एडवाइस भेजी है, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं यहाँ पे क्योंकि प्रूफ व्रूफ निकालना पड़ेगा अगर वो केस कर दें। तो बड़े-बड़े फर्म जो एडवाइस देते थे उसके बेसिस पे मैंने एक Stock खरीदा और मैं 10 दिन तक उससे एग्जिट लेना चाह रहा था, निकल नहीं पाया। पाँच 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 percent lower circuit lower circuit lower circuit पे जा रहा था और बड़ी मुश्किल से मैं एग्जिट ले पाया। काफ़ी पैसा वहां चला दिया मैंने। तो सोशल मीडिया के एडवाइजेस पे कभी मत जाइए। हालांकि Share मार्केट में लोग लॉस करके ही सीखते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं पांचवें पॉइंट पे, do not follow only the success stories of few. कुछ लोगों की सक्सेस स्टोरी आपने पढ़ी और मोटिवेट हो गए यार, ऐसा हो सकता है। अरे यार एक्सेप्शन है वो। अगर आपके सारे पैरामीटर्स पे वो सक्सेस स्टोरी खरा खरी नहीं उतरती है तो आप उसको फॉलो मत करिए। किसी एक ने you know पहाड़ चढ़ा, उसके बाद पता नहीं चला कि वो कूद गया पहाड़ से, फिर भी सेफ है। आप मोटिवेट हो गए, आप भी कूद गए और हाथ पैर तोड़वा के बैठ गए। तो किसी अकेले की सक्सेस स्टोरी को बिल्कुल आप जनरलाइज नहीं कर सकते। आप उसको अपने पैरामीटर से, अपने चेक पॉइंट से तौलिए कि क्या है यार मेरे साथ ही हो सकता है, क्या ये फिजिबल है, तब जाके आप उसमें इन्वॉल्व होइए। और उसके बाद जो अगला पॉइंट, छठवां पॉइंट बताने वाला हूं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Track where you spend money. उस जहां पे आप पैसे खर्च कर, कर रहे हैं उस चीजों को ट्रैक करो, उसकी हिस्ट्री बनाओ, उसको देखते रहो कि आप कहां पे अपने पैसे को खर्च कर रहे हो। इसी से जुड़ा हुआ मेरा अगला पॉइंट है, track where you spend money का मतलब हुआ कि आप देखो पिछले एक महीने में आपने पैसे कहां खर्च किए, पिछले एक साल में आपके पैसे ज्यादातर कहां जा रहे हैं। आप हिसाब किताब अपना लगाओ। Whatever gets monitored gets improved. इसका मतलब हुआ कि जो भी चीज मॉनिटर की जा सकती है वही चीज इंप्रूव की जा सकती है। तो ये जो छठवां और सातवां पॉइंट था, ये दोनों एक साथ ही हैं लगभग। यानी जो चीजें आप मॉनिटर कर सकते हैं उसी को तो इंप्रूव कर सकते हैं। आपने कुछ किया, आपको पता ही नहीं आपने उसमें गलत क्या किया, खराब क्या किया। कंपनीज फीडबैक लेती हैं, पूछती हैं कि भाई आपको हमारा सर्विस अच्छा लगा, आपको हमारा प्रोडक्ट अच्छा लगा।
अब अगर वो प्रोडक्ट का फीडबैक ही ना ले तो उन्हें कैसे पता चलेगा भाई साहब कि यहाँ पे ये प्रॉब्लम आती है? उन्हें कैसे पता चले कि ये जो पैकिंग है वो ख़राब है? उन्हें कैसे पता चले कि ये पैकिंग हमेशा अक्सर कुछ दिन में लीक करने लगता है, फॉर एग्जाम्पल। तो आप चीज़ों को ट्रैक करिए अपने स्पेंडिंग्स को, फिर आपकी स्पेंडिंग बिहेवियर पता चलेगा। ये मैंने एक वीडियो में और बताया है कि बैंक आजकल लोन लेते टाइम आपसे इंटरव्यू नहीं करते, पहले करते थे, अब आपका बैंक स्टेटमेंट देख के वो आपके बारे में कंप्लीट आइडिया लगा लेते हैं, आपकी फाइनेंशियल कंडीशंस जान लेते हैं, आपका बिहेवियर जान लेते हैं, आपकी क्या लाइबिलिटीज़ हैं, कितना पैसा आपके पास एवरेज बचा रहता है, वो सब जान के आपके बारे में डिसाइड करते हैं। तो जो डेटा है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगला पॉइंट आता है, अगला पॉइंट भी इसी से रिलेटेड है। When you have data you have control. एक छोटा सा वीडियो मैंने बताया था कि आपका बेटा झूठ बोल सकता है लेकिन आपका डेटा नहीं। यानी अगर आपके पास डेटा है किसी चीज का तो वो आपको कंट्रोल करने की शक्ति भी देता है, बताता है कि आप उस डेटा से कंक्लूजन निकालिए, डेटा पे कंट्रोल करिए, चेक पॉइंट लगाइए और अगली बार फिर फीडबैक लीजिए, फिर देखिए डेटा में क्या चेंज आए, and then you see the relative change every month. That is beauty of the data. ये चीज आपको देखना होगा, यानी when you have data you have control. अगला point, never do the expenses just to show off. Show off करने के लिए एक्सपेंसेस मत करो। लैपटॉप खरीद लिया एप्पल का, क्यों? क्योंकि लोगो दिखाना था। क्रेडिट कार्ड पे खरीद लिया, प्लास्टिक मनी है ना, क्या दिक्कत है भाई साहब। गाड़ी बड़ी वाली खरीद ली, छोटी गाड़ी से काम चल रहा था, आप छोटी गाड़ी के लिए का सर्विस कॉस्ट कम है, आपको जाना भी कहीं नहीं है, लेकिन आपको नहीं जी बगल वाले शर्मा जी ने बड़ी गाड़ी रखी है तो आप छोटी क्यों लो, आप उनसे कम थोड़े हैं। तो शो ऑफ करने के लिए, और पता चला लोन लेके ले लिया, शर्मा जी ने तो लिया है पचास परसेंट लोन पे, या शायद पूरा डाउन पेमेंट करके लिया, आपने नाइन्टी परसेंट लोन करा ली उस पर, अब फंसे हो चक्कर में। तो शो ऑफ करने के लिए मोबाइल, लैपटॉप, गाड़ी, कोई और लग्जूरियस आइटम, छुट्टियां, फॉरेन में छुट्टी पे चले गए लोन पे, यार what is this, this is really not good. ये आपको कभी भी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, फाइनेंशियल रिलैक्स आपको नहीं करेगी, आपका पुअर, पुअर MONEY MANAGEMENT कहलाएगा ये। उसके बाद आ जाते हैं never take any loan on luxurious item, जो इसी पॉइंट से रिलेटेड है। कोई भी, अ, लग्जूरियस चीजों के लिए आप personal लोन कभी मत लीजिए। लोन अक्सर जो लिया जाता है ना, वो एसेट के लिए लिया जाता है। लोन हमेशा लिया जाता है जिससे एक एसेट क्रिएट हो और वो कमाई करके दे। अगर लोन आपके लिए लाइबिलिटी, एक तो लोन लाइबिलिटी, एक तो उससे जो चीज़ ली वो लाइबिलिटी, वो डेप्रिसिएट होती जा रही है, छोटी कम होती जा रही है, तो आप कभी भी ग्रो नहीं कर सकते। आप बहुत नेगेटिव हो, एक विशेष सर्कल में फंसने वाले हैं। सर्कल में एक बार जब बंदा फंस जाता है ना, बहुत मुश्किल से निकलता है। हम सब ये सब चीज़ों को देखें। कोई भी जो खुद से सीखता है वो ऑफकोर्स लंबे टाइम तक रहता है, लेकिन वो बहुत टाइम लग जाता है, तब में वो बर्बाद हो जाता तब से, you know, शुरू से लेके आखिरी तक। आप लोग को ये एक्सपीरियंस जो हम अपने खुद कर चुके हैं, अपनी गलतियां डे वन पे, you know, जब करियर स्टार्ट किया तभी हमने लोन ले ली, क्रेडिट कार्ड बनवा लिया, अच्छा लग रहा था उस टाइम, बिल्कुल चीज़ें नई नई थी, दिखाने के लिए लोगों को ये क्रेडिट कार्ड है मेरे पास, आईसीआईसीआई बैंक का, एचडीएफसी का है, एक्सिस बैंक का है। तो ये जो निगेटिव चीज़ें थी अपने साथ, वो आप लोग ना करें, इसलिए तो बता रहे हैं आपको। यानी कभी भी Investment आप जो कोई, कोई ऐसा लोन ना लें जो आपको लगता है कि आपको उससे जो खर्चा आप करने वाले हैं वो बहुत ज़रूरी ना हो, बहुत ज़रूरी हो जिससे आपको रिटर्न आए। जैसे Business के लिए लोन लीजिए, बिल्कुल लीजिए, पढ़ाई के लिए लोन लीजिए, बिल्कुल लीजिए। आप अपनी अपनी जो इंटेलेक्चुअल पावर है वो बढ़ा रहे हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बढ़ा रहे हैं, जो आपको हमेशा पूरी लाइफ डिविडेंड देगा, पूरी लाइफ रिटर्न देगा। उसके बाद आप जो ग्यारहवां पॉइंट बताने वाला हूं वो है keep your investment away from your friends. यार दोस्तों को ना, आपका कोई दोस्त, मैंने एक छोटे से शॉर्ट्स में बताया था, आपका दोस्त किसी इंश्योरेंस एजेंसी में ज्वाइन किया, इंश्योरेंस कंपनी में, और आपको बोला कि यार ये ले ले। आपने कहा चलो यार इसका टारगेट पूरा हो जाएगा, मुझे तो एक लेना ही था, हो सकता है इसका प्रोडक्ट उतना बढ़िया नहीं हो, बगल वाला प्रोडक्ट अच्छा हो, हो सकता है इसमें एंट्री लोड ज़्यादा हो, उसमें ना हो, हो सकता है इसमें वो बेनिफिट ना हो जो उसमें है, लेकिन फिर भी आपने सोचा दोस्त है तो इसका वाला ले लेते हैं, चलो कोई बात नहीं, थोड़ा लॉस ही सही ले लिया आपने। अब यार आपको पता है इंश्योरेंस कंपनी में कितनी जल्दी जल्दी लोग चेंज होते हैं, छः महीने बाद आपका दोस्त कहीं और ज्वाइन कर लिया, फिर क्या करोगे भाई, कंपनी तो आपके साथ अब चिपकी रहेगी ना। तो ये चीज़ें डिसीजन आपको बहुत सोच समझ के लेना होगा। बारहवां पॉइंट मैं बताना चाहूंगा, अपने हेल्थ के लिए समय आप तभी दे सकते हैं जब फाइनेंशियल फ्रीडम में होंगे। यानी आप अपने हेल्थ को समय दो अभी से, वेट मत करो कि फाइनेंशियल फ्रीडम एकदम क्लियर हो जाएगा, बहुत कुछ कमा लेंगे, बैंक बैलेंस बना लेंगे तो अपने हेल्थ पे ध्यान देंगे। ये एकदम गलत स्टेप है, क्योंकि कभी भी मोस्ट ऑफ द पीपल का जो MONEY MANAGEMENT होता है ना, कितना भी सिखा दे बहुत अच्छा नहीं होने वाला। काफ़ी लोग सही स्मार्टली एक्ट करते हैं, लेकिन आपको पता है सोसाइटी है, सब लोग नहीं कर पाते, because of you know A to Z कोई भी रीजन हो सकता है। लेकिन अगर आपने अपने फाइनेंशियल के साथ साथ अपने हेल्थ पे भी ध्यान देना शुरू कर दिया ना, तो दोनों सही होगा।
कई बार थर्टी फोर्टी ईयर्स के होते होते आप इतने काम में बिजी रहते हो कि आप फिजिकल फिटनेस आपकी ख़राब होने लगती है। पता चला गले में मोच है, कमर में मोच है, स्टिफ हो गई बॉडी, कुछ भी काम नहीं, फ्लेक्सिबिलिटी ख़त्म हो गई, पैदल चलते हो तो हाँफने लग जा रहे हो। तो ये सारी चीज़ें भी आपको बैड मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट की तरफ लेके जाता है, जो आपको काफ़ी कॉस्ट पे करना पड़ता है फ्यूचर में इसके, इसको मेंटेन करने के लिए। और शायद वो दोबारा वो चीज़ आ भी नहीं पाती और कभी-कभी तो बहुत ख़राब बीमारी भी लग जाती है जो आपको लाइफ लॉन्ग परेशान करती है और आपकी लाइफ को छोटा कर देती है। So this point is really very very important for everyone. Financial तो साथ साथ चलती रहती है, लर्निंग से आती रहती है, सीखेंगे, गलतियां करेंगे फिर सीखेंगे, फिर गलतियां करेंगे फिर सीखेंगे, तो ये प्रोसेस चलता रहता है। फिर भी अगर आपको ये सारे पॉइंट्स को अगर आप पॉइंट वाइज करते रहेंगे तो आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। सबसे अच्छी बात यह होगी कि आप लिखना शुरू करो इन सारे पॉइंट्स में से। एक काम तो सबसे पहले कर सकते हो कि अपने एक्सपेंडिचर्स को लिखना शुरू कर सकते हो और उस पॉइंट से आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। आपके घर में याद करिए, कुछ लोग बहुत अच्छे MONEY MANAGEMENT वाले लोग होते हैं। आउट ऑफ you know कुछ मेंबर, कुछ you know सात आठ लोग मान लो फैमिली में हैं या पाँच छः लोग हैं, उसमें से कुछ लोग बहुत अच्छा मैनेज करते हैं, कुछ लोग बहुत बुरा मैनेज करते हैं। तो फॉलो करो ना जो बहुत अच्छा मैनेज करते हैं, उनके अंदर क्या पॉजिटिव आते हैं। So by this, you know, I am ending this, uh, video. Thank you very much for watching complete video. Thank you very much. जल्दी ही दूसरे वीडियो के साथ आऊँगा।